आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे द Limitation Act 1963 यानी कि परिसीमा अधिनियम उन्नीस का बेसिक ओवरव्यू। इसमें हम जानेंगे इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड एंड इसके क्या बेसिक एसेंशियल फीचर्स हैं, सारा का सारा, जिससे कि आपको law of Limitation के रिगार्डिंग जो बेसिक्स जानकारी होनी चाहिए वो क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हम अगर बात करें इस एक्ट के बारे में कि ये किस चीज़ के रिगार्डिंग है, बेसिकली ये टाइम लिमिट बताता है। टाइम लिमिट किस चीज़ के लिए कि कितने टाइम के अंदर जब आपका कॉज ऑफ एक्शन अराइज हुआ उस टाइम से कितने टाइम के अंदर आप सूट फाइल कर सकते हैं, कोर्ट में अपील फाइल कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाल सकते हैं, पिटीशन फाइल कर सकते हैं, किस टाइम के अंदर आप कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं फॉर अप्रोप्रिएट रेमेडी, उस टाइम लिमिट को प्रेस्क्राइब करता है क्या, द Limitation Act 1963। तो अब अगर हम बात करें limitation act 1963 के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की, तो 1859 से पहले कोई भी लिमिटेशन के रिगार्डिंग ऐसा लॉ नहीं था जो कि पूरे इंडिया के ऊपर अप्लाई होता हो। पहली बार 1859 में Limitation Act लाया गया, इनैक्ट किया गया, जो कि सभी कोर्ट्स के ऊपर अप्लाई होता था। फिर इस एक्ट को 1871 में रिपील कर दिया गया, 1871 वाले को 1877 में रिपील कर दिया गया और 1877 वाले को रिपील कर दिया गया 1908 में। तो finally the Limitation Act 1908 हो गया बनके तैयार। फिर अब इस वाले एक्ट को जो हमारा थर्ड लॉ कमीशन है उसने रिपील करके लाया द Limitation Act 1963 और इस तरीके से द Limitation Act 1963 उन्नीस में बनने वाला छत्तीसवें नंबर का अधिनियम बन गया, जो कि अधिनियमित हुआ, जो कि इनैक्ट हुआ फिफ्थ अक्टूबर 1963 को। ये law of Limitation का इनैक्टमेंट डेट है जो कि आपको अच्छे से याद रहनी चाहिए। अब अगर हम बात करें इसके इम्प्लीमेंटेशन की कि ये कब से इन्फोर्समेंट में आया, कब से कमेंसमेंट में आया, इसकी इन्फोर्समेंट, कमेंसमेंट या फिर प्रवर्तनीय दिनांक जो कहते हैं हम, वो क्या है, तो फर्स्ट जनवरी 1964 ये डेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। इस दिन से आपका Limitation Act लागू हुआ, कमेंसमेंट में आया, इन्फोर्समेंट में आया, परिवर्तनीय हुआ। अब अगर हम बात करें कि ये जो Limitation Act 1963 है ये कहाँ कहाँ पर अप्लाई होता है, तो ये अब पूरे इंडिया पर अप्लाई होता है after the commencement of Jammu and Kashmir reorganisation act. जब से आपका Jammu and Kashmir reorganisation act लागू हुआ है उस दिन से हमारा ये जो Limitation Act है पूरे इंडिया के ऊपर अप्लाई होता है और ये अप्लाई होता है सूट्स पर, अपील्स पर, एप्लीकेशंस पर और पिटीशन पर, यानी कि suits, appeal, application and petitions, इन सब के लिए ये टाइम बताता है कि किस टाइम के अंदर आप ये चीज़ें कोर्ट में फाइल कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें Limitation Act 1963 के कुछ एसेंशियल फीचर्स की, तो जो आपका Limitation Act है 1963 का, इसमें टोटल आपके 32 सेक्शंस है और ये जो लास्ट वाला सेक्शन है ना, सेक्शन 32, ये रिपील किया गया हुआ है और ये जो सेक्शंस हैं आपके, इनको फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसके अलावा आर्टिकल्स दिए गए हैं Limitation Act में टोटल 136 आर्टिकल्स हैं और इन आर्टिकल्स में लिमिटेशन पीरियड बताया गया हुआ है और जितना भी लिमिटेशन पीरियड अलग अलग आर्टिकल्स में बताया गया है उन सभी को अगर हम देखें तो सबसे मिनिमम पीरियड ऑफ लिमिटेशन जो limitation act में प्रोवाइड किया गया है वो है आपका टेन डेज़। और अगर हम बात करें सबसे मैक्सिमम पीरियड ऑफ लिमिटेशन क्या प्रिस्क्राइब किया गया है limitation act में, तो भाई थर्टी इयर्स, थर्टी इयर्स सबसे ज़्यादा मैक्सिमम पीरियड है limitation act में प्रिस्क्राइब किया गया, ये आपने याद रखना है। इसके अलावा ये चीज़ तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि जो limitation act है वो टाइम लिमिट बताता है कि कितने टाइम लिमिट के अंदर आप सूट फाइल कर सकते हैं, अपील फाइल कर सकते हैं, एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, पिटीशन फाइल कर सकते हैं बिफोर द कोर्ट। किस चीज़ के लिए? जस्टिस के लिए, रेमेडी के लिए, जुडिशियल रेमेडी के लिए। और जो टाइम पीरियड यहाँ पर बताया गया होता है उस टाइम पीरियड के बाद आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लग जाता है कि आप उस टाइम के अंदर नहीं आए तो अब आप सूट फाइल नहीं कर सकते, अब आप अपील फाइल नहीं कर सकते हो, अब आप एप्लीकेशन फाइल नहीं कर सकते हो, अब आप पिटीशन नहीं फाइल कर सकते हो। क्यों है ऐसा? क्योंकि ये जो आपका law of limitation है ये दो मैक्सिम के ऊपर आधारित है। पहला मैक्सिम है इंटरेस्ट रिपब्लिका उत सिट फिनिस लिटियम, जिसका मतलब होता है कि ये स्टेट के हित में है, इंटरेस्ट में है कि भाई जो लिटिगेशन है उसका एंड होना चाहिए। ये नहीं कि आज आपका कॉज ऑफ एक्शन अराइज होता है और आप पता नहीं कितने टाइम बाद आ रहे हो, कभी भी आ जा रहे हो मुंह उठा के, ऐसा नहीं करना है। इसलिए जिससे व्यवस्था ठीक तरीके से चले टाइम पीरियड प्रिस्क्राइब किया गया है कि इस टाइम पीरियड के बाद आप नहीं आ सकते हो, कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते हो, जुडिशियल रेमेडी बार हो जाती है आपकी। लेकिन जो राइट होता है वो बार नहीं करता limitation act, जुडिशियल रेमेडी को बार करता है। इसके अलावा दूसरा मैक्सिम है,
Vigilantibus non dormientibus iura subveniunt.
इसका मतलब है कि जो लॉ है वो उन लोगों को असिस्ट करता है जो कि विजिलेंट है, जो सतर्क हैं अपने राइट्स को लेकर, उन लोगों की नहीं जो कि सोते रहते हैं, जो कि अपने राइट के प्रति सतर्क नहीं हैं, उन लोगों की लॉ मदद नहीं करता है। तो इस तरह से ये क्लियर होता है कि जो law of limitation है, जो limitation act है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि स्पेसिफिक टाइम फ्रेम किया जाए और उस टाइम के अंदर जिस पर्सन का कॉज ऑफ एक्शन अराइज हुआ है वो आए और अपनी जुडिशियल रेमेडी प्राप्त करे। ऐसा नहीं कि कभी भी आ रहे हैं, ठीक है। इसीलिए जिससे कि लिटिगेशन का एंड हो, लोग अपने अधिकारों के लिए सतर्क हों, law of limitation में स्पेसिफिक टाइम फ्रेम किया गया है लीगल एक्शन को रेज करने के लिए।
क्योंकि अगर ऐसा लॉ नहीं बनाया जाता, टाइम लिमिट नहीं लगाई जाती, तो कोई कभी भी मुंह उठाकर आ जाता जुडिशियल रेमेडी लेने के लिए। इसीलिए ये मेन ऑब्जेक्टिव है limitation act को इनैक्ट करने का। अब अगर हम बात करें कि ये जो एक्ट है आपका limitation act, क्या ये अपने आप में पूर्ण है, एग्जॉस्टिव है? तो इसका आंसर है कि जिन मैटर के रिगार्डिंग ये एक्सप्रेसली डील करता है उनके regarding law of limitation exhaustive है। जो भी टाइम पीरियड यहाँ पर बताया गया है उसको एनालॉगी लगाकर एक्सटेंड नहीं किया जा सकता है। और बेसिकली जो आपका ये एक्ट है law of limitation, ये सिविल केसेस के ऊपर अप्लाई होता है, एक्सेप्ट दोज मैटर जो कि एक्सप्रेसली limitation act में बताए गए हैं। और जैसा कि आपको पता ही है कि जो लॉ होते हैं उनको दो कैटेगरी में बांटा जाता है, एक होता है सब्सटेंटिव लॉ, एक होता है प्रोसीजरल लॉ। जो सब्सटेंटिव लॉ होते हैं वो राइट, ड्यूटी, लायबिलिटी, डिसेबिलिटी, ये सब चीज़ें बताते हैं कि किस बंदे की क्या राइट होंगे, क्या डिसेबिलिटी होंगी, क्या ड्यूटीज़ होंगी, ये सब बताते हैं। लेकिन उनको कैसे इन्फोर्स कराना है उसकी प्रक्रिया, उसका प्रोसीजर प्रोसीजरल लॉ में दिया होता है, उसका मैकेनिज्म दिया होता है प्रोसीजरल लॉ में। तो आपका ये जो law of limitation है ये प्रोसीजरल लॉ है, जब तक कि स्पेसिफिकली कुछ अलग कॉन्ट्ररी इंटेंशन ना एक्सप्रेस की गई हो तब तक जो प्रोसीजरल लॉ होते हैं वो रेट्रोस्पेक्टिवली भी अप्लाई होते हैं, भूतपूर्व केसेस के ऊपर भी अप्लाई होते हैं। तो जैसा कि law of limitation procedural law है तो ये आपका रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी रखता है और प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी रखता है, यानी कि ये भूतलक्षी मामलों के ऊपर भी अप्लाई होता है और भविष्य लक्षी मामलों पर भी अप्लाई होता है। और, और जो आपका ये law of limitation है ये आपका इंडियन Constitution में जो थर्ड लिस्ट दी गई है उसका एंट्री नंबर जो थर्टीन है उसका पार्ट है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये कंकरेंट लिस्ट का सब्जेक्ट मैटर है, इसके ऊपर स्टेट और यूनियन दोनों को पावर है लॉज बनाने की। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो law of limitation है वो सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल रेमेडी के ऊपर बार लगाता है, रोक लगाता है, राइट को ख़त्म नहीं करता है। ठीक है, ये आपका मेंस में क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ऐसे लिख देते हैं कि जो law of limitation है वो जुडिशियल रेमेडी को बार करता है, राइट को एक्सटिंग्विश नहीं करता है। इसके ऊपर आप एक शॉर्ट नोट लिखिए, ऐसे करके आपका मेंस में पूछा जा सकता है। तो बेसिकली कहने का मतलब यही है कि अगर मान लो हुआ क्या कि जो limitation act है, जैसे कि उसमें बताया गया है कि सूट फाइल करना है, अपील फाइल करनी है, एप्लीकेशन फाइल करना है या फिर पिटीशन डालनी है, तो इस चीज़ के लिए टाइम बताया गया कितने टाइम के अंदर आप आ जाओ आपको रेमेडी मिल जाएगी। लेकिन अगर उस टाइम के बाद आप जाते हो तो कोर्ट आपको कह देगा कि भाई आपका ये जो सूट लाए हो या फिर अपील फाइल की है या फिर एप्लीकेशन डाली है या फिर पिटीशन डाली है, ये टाइम बार्ड है, अब आपको रेमेडी नहीं देंगे हम, कोर्ट आपको साफ साफ मना कर देगा कि आपका ये जो चीज़ है ये टाइम बार्ड है। बट आपका जो राइट है उसको नहीं खत्म करता law of Limitation. यानी कि कहने का मतलब ये है कि जैसे कि मान लो हुआ क्या, आपने किसी को कुछ पैसे वगैरह उधार दिए थे और उसने वादा किया था कि आपके वो पैसे 1 दिसंबर 2019 को लौटा देगा, और ऐसे मामलों के लिए मान लो limitation Act में 3 साल का टाइम लिमिटेशन दिया गया है। तो अब जैसा कि 1 दिसंबर 2019 को उसने आपके पैसे लौटाने थे, बट अब वो मुकर जाता है, मना कर देता है, तो अब आपका क्या हो जाता है, कॉज ऑफ एक्शन अराइज हो जाता है। और इस कॉज ऑफ एक्शन अराइज होने से आप 3 साल के अंदर कोर्ट में अप्रोच कर सकते हैं और जुडिशियल रेमेडी ले सकते हैं, कोर्ट से उस व्यक्ति के द्वारा पैसे वसूल सकते हैं कोर्ट के द्वारा, कोर्ट के जरिए। बट अगर आप इस टाइम पीरियड के बाद जाते हैं तो कोर्ट आपको मना कर देगा, कोर्ट आपको कहेगा कि हम आपको कोई रेमेडी नहीं दे सकते हैं बिकॉज आप लिमिटेशन टाइम के बाद आए हो, आपका सूट टाइम बार्ड है, ऐसा कह देगा कोर्ट आपको। बट जो आपका राइट है उस व्यक्ति से पैसे लेने का, उसको खत्म नहीं कर रहा है कोर्ट। अगर वो व्यक्ति अपनी मर्जी से क्या कर रहा है, 3 साल बाद भी आपको पैसे लौटा दे रहा है, तो इस चीज़ के रिगार्डिंग law of Limitation कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाता है। आपका ये वाला राइट, उससे पैसे वापस लेने का राइट खत्म नहीं करता है law of Limitation. बट ये जो लाइन है पूरी की पूरी कि जो law of Limitation है वो रेमेडी को बार करता है ना कि राइट को, इस चीज़ का सेक्शन 27 जो है limitation Act में वो एक्सेप्शन है, जो कि हम आने वाले वीडियो में कवर करेंगे। तो ये था आपका limitation act 1963 का छोटा सा ओवरव्यू। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और limitation Act की अगर हम आगे वीडियोस बनाते हैं तो वो सारी की सारी वीडियोस आपको एक प्लेलिस्ट में मिलेंगी, उसके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, एक बार आप जरूर चेक कर लेना। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।